नमस्कार दोस्तों, बात करें Subex लिमिटेड के बारे में। आज यहाँ पर हमें पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। बात करते हैं पाँच दिन की, तो यहाँ पर वन परसेंट के अराउंड हमें रिटर्न देखने को मिले पॉजिटिव, और वन मंथ में कंपनी ने फिफ्टी परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। सिक्स मंथ की बात करें तो वन सेवेंटी फाइव परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। वन ईयर की बात करें तो कंपनी ने around one thousand three hundred twenty five percent के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। कंपनी फाउंडेड हुई थी नाइनटीन नाइन्टी टू में, तो कंपनी कोई नई नहीं है, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। अब यहाँ पर जो मेन चीज़ शुरू होती है वो है मैक्स चार्ट। तो देखिए कंपनी का मैक्स चार्ट ज़ीरो हो चुका है। ये कंपनी कभी ट्रेड कर रही थी अपने ऑल टाइम हाई जो कि था तकरीबन सात सौ से ऊपर। तो उसके बाद कंपनी जो नीचे गिरी तो कंपनी बिल्कुल ही लो पर आ गई थी, चार रुपये पाँच रुपये पर आ गई थी, और कंपनी ने अब फिर से कम बैक करने की कोशिश कर रही है। तो हम इसे क्या समझिए, देखिए चार्ट को देखें तो यहाँ पर भी जब कंपनी गिरी थी उसके बाद भी कंपनी ने कम बैक करने की कोशिश करी, बट स्टिल उसके बाद थोड़ा सा स्ट्रगल करा, साल एक साल दो साल, उसके बाद कंपनी फिर नीचे चली गई। अब कंपनी वापस से स्ट्रगल करने की कोशिश कर रही है, ऊपर आ रही है। जो कंपनी का पिछले कुछ टाइम से जो एक रेजिस्टेंस लेवल था, कंपनी उसे तोड़ चुकी है, तो कंपनी यहाँ से ऊपर जा सकती है। लेकिन हमें यहाँ पर कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, उसी के बाद इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। अगर हमने नया बाय करना है, अगर आपके पास है तो आप होल्ड कर सकते हैं, नो इशू। लेकिन अगर आपके पास बहुत ज़्यादा लॉस हो चुका है तब आप उसकी, अगर आपने ऑल टाइम हाई पे ख़रीदा था, अगर आप सोचते हैं कि वापस से ऑल टाइम हाई पे जाएगा तो शायद ये आपको बहुत टाइम के लिए वेट करना पड़े। इस वीडियो में उन्हीं चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों हम आपके सभी कमेंट पढ़ते हैं, तो अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, हम उसके बारे में बात करते हैं। देखिए अब बात करते हैं कंपनी की बैलेंस शीट के ऊपर। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं बैलेंस शीट पे। टोटल रिजर्व और सरप्लस की बात करें तो कंपनी के पास रिजर्व नहीं है। कंपनी अपने अमाउंट को पिछले पाँच सालों से कम कर रही है और कंपनी के पास अब माइनस सिक्सटी वन, मतलब कंपनी के पास कुछ भी नहीं है। अब बात करते हैं कंपनी की लॉन्ग टर्म बोरोइंग की, कि कंपनी के पास कर्जा कितना है। तो कंपनी के पास पिछले चार साल से कोई कर्जा नहीं है। यहाँ पर ट्वेंटी एट करोड़ का कर्जा था जो कि कंपनी उतार चुकी है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो कंपनी अगेन कंपनी के पास शॉर्ट टर्म बोरोइंग भी नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ पर एसेट्स की, तो ये चीज़ थोड़ी सी मुझे ठीक नहीं लगी एसेट्स, क्योंकि कंपनी अपना पाँच साल से एसेट्स कम कर रही है लगातार, और अभी कंपनी के पास सिर्फ पाँच हज़ार पाँच सौ एक करोड़ के एसेट्स रह गए हैं। और कंपनी की वैल्यूएशन की बात करें तो company around two thousand plus two thousand plus crore की कंपनी रह चुकी है। बुक वैल्यू नौ की है। अगर बात करें इसकी फेस वैल्यू की तो फाइव है। कंपनी ऑलरेडी एक बार स्प्लिट कर चुकी है। तो अभी हमें इसमें क्या करना चाहिए, इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे। देखिए अगर आपने यहाँ पर फ्रेश बाइंग करनी है तो मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप ज़्यादा अमाउंट में बिल्कुल भी बाइंग मत करें, अपना अमाउंट कम रखिएगा। इन केस अगर ये शेयर अच्छा नहीं चलता है तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि अगर ये शेयर चला तो शायद रॉकेट बन जाए, जैसे Tanla सोल्यूशन चलना था, आपको बहुत अच्छे बेहतरीन रिजल्ट दे सकता है। लेकिन अगर ये नहीं चला तो आपका नुकसान भी कम हो। तो प्लीज़ बहुत ही कम अमाउंट में अपना अमाउंट इन्वेस्ट कीजिएगा।
शेयर जिस हिसाब से परफॉर्म कर रहा है तो ये कुछ ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, बुरा भी नहीं है। इसके जो अभी क्वार्टर रिजल्ट आएंगे उनका वेट कीजिए, उसके बाद ही आप चीज़ को देखिए। बात करते हैं रिटर्न की, तो वन वीक में वन परसेंट, वन मंथ में फोर्टी एट, थ्री मंथ में वन हंड्रेड एटीन और वन ईयर में कंपनी ने चौदह सौ परसेंट के रिटर्न दिए हैं। रिटर्न के मामले में कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, रिटर्न दे रही है, क्योंकि ये अब बिल्कुल डाउन हो चुकी थी, अब कोशिश कर रही है ऊपर आने की, तो शायद ये यहाँ पर हमें अच्छे खासे रिटर्न भी देखने को मिले। यहाँ पर बात करते हैं रेवेन्यू की, तो जून 2020 से दिसंबर 2020 तक कंपनी ने रेवेन्यू तो इंक्रीज़ करा है, लेकिन आप सितंबर 2020 और दिसंबर 2020 की बात करें तो हमें 93 93 का ही यहाँ पर रेवेन्यू देखने को मिला। तो ये शायद चीज़ इतनी अच्छी नहीं है। सारे शेयर पब्लिक के पास है, 96.43% स्टेक्स पब्लिक के पास है, तो आप आइडिया लगा सकते हैं। बाकी अदर के पास है, अदर में कौन कौन आता है ये तो शायद कहना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन शायद जो भी अब इसका दारमदार है वो है कंपनी के पब्लिक के पास। फॉरेन इन्वेस्टर अभी पैसा नहीं लगाएंगे जब तक उनका पैसा उन्हें नहीं लगता कि हमारा पैसा सेफ है। डी आई यहाँ पर अभी पैसा नहीं लगाएंगी। आप भी अगर नई बाइंग करने की सोच रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगा क्वार्टर के रिजल्ट का वेट कीजिए, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिए। अगर आपको क्वार्टर में थोड़े से अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं तो आप यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी बाइंग करके रख सकते हैं। अगर आपके पास है तो आप इसे होल्ड कर सकते हैं। बाकी अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपके सारे कमेंट पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उनके आंसर ज़रूर दें। Thank you guys.